पतंजली योगपिट हर्दवार के ततोधान में पाच दिवस्य योग सिविर के दूसरे दिन के प्रातह कारिन शत्र में हम सभी भश्रिका प्रणयाम से प्रणयाम कानंद लेंगे तो आख बंद करते हैं मन शांस मेरुदन बिल्कुल सीधा मन में किसी प्रकार का कोई खिचावता नाव नहीं सरीर में कोई अकड़ नहीं एकदम सांस सरीर को कर दिजिए और धीरे धीरे प्राण वाईव को दोनों नासिकाओं से अंदर प्रवेश करने का प्रयास और धीरे धीरे सांसों को बाहर छोड़ने का प्रयास करिए तब कि आखे बंद हो ये भारत की प्राचीन पुजा पधती है और इस पुजा पधती को हमारे पुरवजों ने अविश्कार किया है और इस अध्यात को भगवान कृष्ण ने भगवान राम ने पुद्ध महावीर लक्ष्ण दुरुगा सर्चुति पार्वति हमारे सभी आदर्श महापूर्शों ने अपनाया और इस योग प्रणयाम को अपना करके सबने अपने जीवन को महान बनाया है तो आईए हम सब भी अपने जीवन को दिव बनाये अपने जीवन को भव बनाये और इस जीवन को राम कृष्ण जैसा बना ले लंबा धीरे धीरे सांसों को भरते रहे जितना आप ज्यादा से ज्यादा सांस भरेंगे और धीरे धीरे सांसों को छोड़ेंगे यानि जीतना देर सांसों को भरने में आपने लगाया है जीतना ही देर धीरे धीरे सांसों को छोड़ने में लगाया है थोड़ा सा भी अंतर नहीं करते हैं यदि चार सेकंड तक सांस को भरे हैं तो चार सेकंड ही लगाना है सांसों को छोड़ने में यदि आपने पांच सेकंड सांसों को भरने में लगाया है तो सांसों को छोड़ने में भी पांच सेकंड ही लगाना है इसलिए अपने सामर्थ को धीरे धीरे बढ़ाते जाएंगे और मन यदि आपका भटक रहा होगा सुरू में मन भटकता है आँक बंद करते हैं तो मन घर पे चला जाएगा पेशा पे चला जाएगा खेती पे चला जाएगा बाल बच्चों पे चला जाएगा लेकिन हम इस भौतिक उल्यनों से अभी साधना काल में मुग्द रहेंगे और साधना काल खत्म होने के बाद दिन्वार हम हमारा जो देनिक करिया है देनिक काल है उसको खूब ताकत के साथ करेंगे साथ के साथ करेंगे, भीरे-भीरे साथ भाते रहेंगे, बहुत बढ़ियां भी आज चल रहा है, और प्रमात्मा भी हमारा साथ दे रहा है, शारों तरफ बहुत सुन्दर प्राकृतिव छटा, ये जो कोरा का अभास कर रहे हैं, ऐसा मैसूस करिए कि अभी हम गंगोत्री और ये मनोत्री में बैठे हैं, हम हिमाले की चोटियों पर बैट करके इस अभ्यास को कर रहे हैं, व्यक्ति को पहले योगी होना पड़ता था, धर्तवार छोड़ करके हिमाले की कंदराओं में भटकना पड़ता था, और इस कोहरे जैसे मौसम में इसको कहते हैं नेच्रल एयर पन पाता है, तो महसूस करिए कि हम सभी दिव्यात्मा हैं, हिमाले की गोद में बैठ करके और इस सुन्दर से बातावरण में योगा अभ्यास करने का जीवन में पहली बार हम सब को एक साथ बैठ करके इस सिवदत सिंग मेमोरियल कालेज पोसमा में योग सिविर में बैठ करके अनन्द लेने का सभग प्राप्थ हो रहा है, तो आईए इस सभ्यास को आजीवन करने का संकल्प लें और जब हम इस सभ्यास को करेंगे तो गले के बिमारी, टीवी के बिमारी, सासों के बिमारी, तरह तरह की बिमारियों से हम अपने आपको बचा पाएंगे और आज अब धीरे धीरे आँखों को बंद रखेंगे, हाथों को शिथिल करते हुए, सरीर को सांध करते हुए, मन को एकागर करते हुए, इस काड़िक्रम को धीरे धीरे रोपने का प्रयास करेंगे, और धीरे धीरे आँखों को फोल करके,